Hello everyone it's me sir और आज सभी Dragan Master के और एक नए एपिसोड में स्वागत है। जैसा कि पिछले वाले एपिसोड में हम लोगों ने देखा था कि सब कुछ के पीछे तो इसी बुरे दादाजी यानी कि स्टोन विलेज का लीडर का हाथ था, जो यहाँ पे आते ना जाओ और बाकी सारे बंदे को मारने के लिए यहाँ पे तो बहुत सारे गुल को बाहर निकल चुके दूसरे और इतने सारे गुल को अपनी तरफ़ आते हुए देखने के बाद यूसा तो यहाँ पे एक बहुत पावरफुल ड्रैगन को सामान कर लेता है, जो कि एक लोअर लेवल का ड्रैगन था।
थे।
और जो बाहर आते ही ना अपने फायर ब्रिज से तो जितने सारे गुल उन लोगों की तरफ़ आ रहा था, सबको तो यहाँ पे जला के राख कर देता है। और यहीं पे ना अपने आँखों के सामने अपने बाकी सारे गुल को जलते हुए देखने के बाद तो दादाजी चिल्लाने लगते हैं, जहाँ पे वो चिल्लाते हुए छोटी बच्ची जू से पूछते हैं कि अरे तुमने कहा था कि बाकी सारे बंदे यहाँ पे आने वाले, लेकिन वो लोग कब आएँगे? जब हम लोग मरेंगे उसके बाद क्या वो लोग आने वाले हैं? लेकिन तभी ना दादाजी तो छोटी बच्ची से पूछ पड़ते हैं कि छोटी बच्ची सचमुच बताओ, तुमने यहाँ पे किसी को बुलाया या फिर तुम ऐसे ही मुझसे झूठ बोले हो? जो सुनने के बाद तो छोटी बच्ची यहाँ पे हकलन लगती है, यानी कि छोटी बच्ची ने तो यहाँ पे किसी को नहीं बुलाया। और ये समझ जाने के बाद तो दादाजी छोटी बच्ची को एक जोरदार मुक्का लगा देते हैं, जिसे लगने के बाद छोटी बच्ची तो धर्राम करके जाके नीचे गिर जाती है। जहाँ पे तो दादाजी झटपट करके जाके छोटी बच्ची के गला को पकड़ते हुए कहते हैं कि मुझे पता ही था तुम भी अपने दादी की तरह ही निकलोगे, मुझे तो ये तभी पता चल गया था जब तुमने इन लोगों को काले घाटी में लेके गए थे। मैंने कहा था तुम्हें कि इन लोगों को काले घाटी में मत ले जाना, लेकिन देखो तो तुमने तो मेरा बात को सुना ही नहीं, इससे तो अच्छा ही होता कि तुम्हारे दादी के साथ तुम्हें भी मैं मार ही देता। और ये सब कुछ अपने आँखों के सामने होते हुए देखने के बाद तो सिंह झटपट करके जाओ से कहते हैं कि जाओ जल्दी करके छोटी बच्ची को बचा लो ना। जहाँ पे जाओ भी कहते हैं अरे तुमने कहा और मैं तो ये कर लिया। और इसी के साथ साथ जाओ तो अपने मोहन को बाहर निकल लेता है। जो देखने के बाद पहले विलेज का जो गेट गार्डियन था ना, वो तो चिल्लाते हुए कहते हैं अरे दादाजी जल्दी करके देखो तुम्हारी तरफ़ एक तलवार आ रहा है। जहाँ पे दादाजी सुनने के बाद तो चौंक जाते हैं और सोचते हैं क्या मेरे तरफ़ तलवार आ रहा है। लेकिन दादाजी के लिए तो अभी बहुत लेट हो चुका था, क्योंकि मोहन तो अभी दादाजी के अंदर घुस ही चुका था। और ये देखने के बाद जो पहले विलेज का गेट गार्डियन था वो तो अभी चिल्लाते हुए कहते हैं कि पप्पा जी आपके साथ ये क्या हो गया। और इसी के साथ हम लोग को पता चलता है ये पहले विलेज का गेट गार्डियन यानी सू तो इसी दादाजी का बेटा था। और ये ना अपने आँखों के सामने अपने बाप को मरते हुए देखने के बाद पहले विलेज का गेट गार्डियन यानी सू तो बहुत ही गुस्सा हो जाते हैं, जहाँ पे वो गुस्से के साथ बहुत बड़े बड़े ज़ॉम्बी ड्रैगन को बाहर निकल लेता है। जहाँ पे तो अपने तरफ़ इतने बड़े बड़े ज़ॉम्बी ड्रैगन को आते हुए देखने के बाद जाओ कहते हैं, अरे देखो तो इतने बड़े ज़ॉम्बी ड्रैगन वैसे भी तुम इसे निकाल कहाँ से रहे हो। और इसी के साथ जाओ अपने फायर शॉट क्लाइड ड्रैगन का यूज़ करते हैं, जितने सारे बड़े बड़े ज़ॉम्बी ड्रैगन उसकी तरफ़ आ रहा था सबको तो खत्म कर देते हैं। और ये देखने के बाद अभी सू तो और भी गुस्सा हो गया था, जहाँ पे तो बंदा चिल्लाते हुए कहता है कि तुम्हारा हिम्मत भी कैसे हुआ मेरे पप्पा को मारने का, अभी देखो बच्चे मैं तुम्हारे साथ क्या कुछ ना करता हूँ। और ये सुनने के बाद जाओ कहता है अरे मैं तो देखने के लिए बेटा बनूं, थोड़ा सा मैं भी तो देखो तुम यहाँ पे कर क्या सकते हो। जो कहने के बाद ही ना जाओ तो यहाँ पे एक बहुत ही खतरनाक मूव यानी कि शॉर्ट फ्लैश का यूज करते हैं। और इसका यूज करने के बाद जितने से ज़ॉम्बी ड्रैगन उसकी तरफ बढ़ रहे थे ना सबके साथ साथ अभी सू का भी खेला हो जाता है खत्म। और फिर जब उसका बॉडी नीचे जमीन में गिरता है ना थोड़ी देर पहले वो जिस ज़ॉम्बी ड्रैगन को यहाँ पे नियंत्रण कर रहा था वही ज़ॉम्बी ड्रैगन आके तो उसे खाने लगता है। और ये देखने के बाद जाओ कहता है अरे देखो तो जिस ज़ॉम्बी ड्रैगन को थोड़ी देर पहले ये कंट्रोल कर रहा था अभी वही आके उसे खा रहा है। और ये कहने के बाद जाओ तो इन्हीं ज़ॉम्बी ड्रैगन को मार देता है। और दूसरे और हम लोगों को बाइक को दिखाया जाता है जो कि अभी ना आसमान में तो लड़ाई कर रहा था। और तभी यहाँ पे छोटी हूँ कहती है अरे देखो तो यहाँ पे तो और भी ज़ॉम्बी ड्रैगन आ रहे हैं। और ये सुनने के बाद छोटे बच्चे जो ही सामने आते हुए कहते हैं कि जितने से ज़ॉम्बी ड्रैगन आ रहे हैं ना उनको मेरे ऊपर छोड़ दो और ये कहने के बाद ही ना छोटी बच्ची तो यहाँ पे अपने पावर को यूज़ करने लगती है।
और
इसी पावर का यूज़ करते हैं जो दादाजी थोड़ी देर पहले यहाँ पे टपक चुका था, उसी दादाजी के लाश को तो वो कंट्रोल करते हैं। बाकी सारे जितने ज़ॉम्बी ड्रैगन थे ना सबको तो वापस जाने का ऑर्डर दे देते हैं। और इसी के साथ साथ हम बाकी सारे ज़ॉम्बी ड्रैगन भी ना अच्छे पालतू की तरह सब वापस चले जाते हैं। और अपने सामने का ये सुंदर नज़ारा देखने के बाद जाओ तो सच्ची में बहुत ही खुश हो गया था। दूसरी और यहाँ पे सिंगजो को देखने के लिए मिलता है जो कहता है अरे देखो तो मुझे तो अभी अभी मजा आ रहा था और अभी अभी ये सब चले भी जा रहे हैं। और ये कहने के बाद यूसा तो अपने ज़ॉम्बी ड्रैगन से कहता है कि जितने सारे ज़ॉम्बी ड्रैगन यहाँ पे है ना उन लोगों को तो मार ही दो, उसी के साथ साथ जो ज़ॉम्बी ड्रैगन भाग रहे हैं उन लोगों को अभी खेला खत्म कर दो।
और
और ये सुनने के बाद उसका ड्रैगन तो वैसा ही करने लगता है।
लेकिन
लेकिन तभी तो यहाँ पे छोटी बच्ची जो सामने आते हुए कहती है कि तुम लोग यहाँ पे कर क्या रहो, जल्दी करो यहाँ से निकल जाओ, अगर बाकी सारे बंदे यहाँ पे आ गए तो तुम लोगों का निकलना यहाँ पे ना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बाकी सारे बंदे इन लोगों से भी ज्यादा पावरफुल हैं।
जिस
फिर तो अभी उषा कहते हैं कि हम लोग तो यहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाएंगे, लेकिन तुम तुम्हारा क्या होगा। जो सुनने के बाद अभी छोटी बच्ची जूही तो कहते हैं कि पता नहीं मेरे साथ क्या होने वाला है।
तो
सिंगजुआ कहते हैं कि छोटी बच्ची तुम एक काम करो, तुम भी ना हम लोग के साथ ही चलो चलो, वैसे भी यहाँ पे अगर रहोगे तो तुम्हारा भी इस लीडर के तरह ही हाल हो जाएगा। और ये सुनने के बाद जाओ भी कहते हैं कि तुमने सुना ना सिंगजो ने क्या कहा, चलो झटपट करके हम लोग के साथ तुम भी चले चलो।
बाद
और इसी के साथ सेम सिर्फ होता है जहाँ अपने सब बंदे तो अभी यूसा का जो बड़ा सा ड्रैगन था उसी का सफारी करके रेन सिटी की तरफ तो जा रहे थे।
जहाँ
जहाँ पे तो जाते जाते यूसा अभी छोटी बच्ची से पूछते हैं कि ये लोग तुम्हारे दादी के बारे में क्या कहते हैं। तब भी ना यहाँ पे छोटी बच्ची कहती है पहले पहले जब बंदे मर जाते थे सब लोगों को ना हम लोग दफनाया करते थे, लेकिन अचानक से ना लीडर का कुछ यहाँ पे अलग ही इरादा हो गया, जिसने कहा कि जो बंदे मर जाएंगे उन लोगों को जो स्पिरिचुअलिस्ट है वो यहाँ पे कंट्रोल करेंगे ताकि वो लोग यहाँ पे अच्छे रहे और जो डिसीज ड्रैगन यानी कि जो ज़ॉम्बी ड्रैगन है उन लोगों को ये आसानी के साथ खा सके। और जब मेरे दादी जी ने मना किया तो सब मिलकर ना मेरे दादी जी को मार दिया और मुझे ना विलेज के अंदर ही कहीं पे तो बंद करके रख दिया था।
और
और अभी ना इतना सब कुछ सुनने के बाद जाओ तो अभी उसी छोटी लड़की से पूछ बैठते हैं कि हम लोग का ये जो मिशन था ये तो एक ट्रैप था, लेकिन इसमें तुम लोगों का क्या फ़ायदा था। तो वो छोटी लड़की कहती है कि जो ज़ॉम्बी ड्रैगन है ये तो यहाँ पे एक गोश्त खाया करते थे, वो भी ऐसा वैसा गोश्त नहीं हो तो इंसानों का गोश्त खाया करते थे। तो हम लोग लीडर ने सोचा कि उन लोगों को ना कुछ नया नया गोश्त खिलाया जाए, इसलिए तुम लोगों को यहाँ पे बुलाया गया था। और इसी के साथ हम लोग को रेन सिटी का सीन दिखा देते हैं, जहाँ पर तो सब अभी रेन सिटी में आ चुके थे। और यहीं पे ना छोटे बच्चे आसपास देखते हुए बहुत ही खुश हो रहे थे, क्योंकि उसके विलेज के अंदर तो आधे के आधे बंदे यहाँ पे मुर्दा थे और अभी यहाँ पे सब बंदे को जिंदा देखने के बाद वो सच्ची में बहुत ही खुश हो रही थी। लेकिन तभी ना यहाँ पे यूसा तो छोटी बच्ची से कहते हैं कि छोटे बच्चे अगर तुम्हारे गांव वालों को पता लगा कि तुम हम लोगों के साथ यहाँ पे रह लो तो ये ना तुम्हारे लिए सच्ची में बहुत मुश्किल होने वाला है, इसलिए ना चलो तुम्हारा जो नाम है उसे चेंज कर देते हैं। और ये कहने के बाद वो तो छोटी बच्ची को रेन नाम से पुकारती है, जो सुनने के बाद छोटी बच्ची भी बहुत खुश हो जाती है।
और
इसी के साथ सीन शिफ्ट होकर हम लोग को रेन सिटी का सिटी लॉट यानी कि जाओ के मेंशन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर तो जाओ के सामने सात लाख गोल्ड कॉइन थे। और ये देखने के बाद ना जाओ सच्ची में बहुत ही खुश हो गया था।
लेकिन
लेकिन तभी ना रंग में भांग डालने के लिए तो यहाँ पर छोटी बच्ची लिए आ जाती है, जो आने के बाद ही कहते हैं अरे जाओ मेरे बंदे तुम्हारा ये जो पैसा है ना ये ज़्यादा दिन नहीं टिकने वाला। जो सुनने के बाद ना जाओ चौंकते हुए कहते हैं तुम क्या कहना चाहते हो, मेरा पैसा ज़्यादा दिन नहीं टिकेगा तो ये जाएगा।
कहा
जिसपे तो छोटी बच्चे नहीं नहीं यहाँ पे कैलकुलेट करते हुए कहते हैं कि जाओ तुम्हें पता नहीं होगा, लेकिन तुम्हारा जो ड्रैगन है ना इन लोगों का भूख रातों रात भरे जा रहे हैं और इसी के लिए ना तुम्हें हमें बहुत सारा पैसा देना पड़ेगा।
महीने का ज़्यादा नहीं यहाँ पे सत्तर हज़ार। और ये सुनने के बाद साहब कहता है क्या महीने का सत्तर हज़ार, इसमें तो अगर ऐसा चलता रहा तो मेरा पैसा सच्ची में बहुत जल्द खत्म हो जाएगा। पर तभी ना जाओ तो अपने आप को शांत करते हुए कहते हैं कि चलो मेरे ड्रैगन के यहाँ पे भूख बढ़ है, यानी कि मेरा ड्रैगन भी यहाँ पे बढ़ है और इसी के साथ ना मेरे पास बहुत सारा ज़ॉम्बी ड्रैगन का कोर है, अगर उसे मैं बेच डालूँ तो बहुत सारा पैसा भी हो जाएगा। जो सुनने के बाद तो नीनियन बहुत ही खुश हो जाती है और खुश होने के बाद वो जाओ से कहते हैं अरे ऐसा बात है तो मुझे पहले कहना चाहिए था ना, चलो जल्दी करके बाजार चलते हैं। और इसी के साथ नेक्स्ट दिन सुबह का सीन दिखा जाता है जहाँ पे तो बहुत सारे बंदे अभी रेन सिटी के गेट में आके खड़े रहते, तभी ना उन्हीं में से तो एक बंदा सामने आते हुए कहता है कि रेन सिटी का सिटी लॉर्ड कौन है, जल्दी करके सामने आओ, उसके साथ ना हम लोग का कुछ बहुत ही जरूरी काम है।
और
जहाँ पे तो हम लोग को पता चलता है ये बंदा तो और कोई नहीं रही, जो डिवाइन मॉर्टल एकेडमी है उसी का एक छोटा सा एडमिनिस्ट्रेटर है जिसका नाम था लियन फेलिंग। जो सुनने के बाद अभी जाओ मिंगलिंग तो सामने आते हुए कहता है कि मैं हूँ जाओ मिंगलिंग और अभी का जो रेन सिटी है ना उसी का मैं लीडर हूँ।
तो
लियन तो सामने आते हुए कहता है कि वो ना अभी डिवाइन मॉर्टल एकेडमी से आया है और हायर आपसे उन लोगों को परमिशन है कि अभी जाओ मिंगलिंग और बाकी सबके ऊपर ना थोड़ा सा इन्वेस्टिगेशन करें।
जो
जो सुनने के बाद जाओ बेचारा तो कंफ्यूज होते हैं, कहता है क्या इन्वेस्टिगेशन मेरे ऊपर किस काम के लिए, जिसपे तो अभी वो एडमिनिस्ट्रेटर कहता है कि क्या तुमने पता भी नहीं है तुम्हारे ऊपर क्यों इन्वेस्टिगेशन होने वाला है, हम लोगों ने सुना कि तुम ना यहाँ पे बहुत ही भले बड़े काम करे हो और बहुत सारे बैंडिट को तुम अपने अंदर ले चुके हो। और ये सुनने के बाद जाओ बंदा तो समझ गया था कि ये लोग ना यहाँ पे जो रेन सिटी है उससे यहाँ पे हड़पने के लिए आया है।
और
और इसी के साथ वो कहता है अरे तुम लोग यहाँ पे क्या इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आए हो, अच्छे से बताओ ना कि तुम लोग यहाँ पे जो रेन सिटी है उसे हड़पने के लिए आए हो। और अभी इस पे ना एक लड़की सामने आते हुए कहते हैं अरे तुम यहाँ पे क्या भला बुरा कह रहे हो, वैसे भी हम लोगों ना हायर आपसे परमिशन मिला है, हम लोग यहाँ पे थोड़ी तुम्हारी सिटी को हड़पने के लिए आए हैं, हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करेंगे उसके बाद तो अच्छे से वापस चले आएंगे।
लेकिन
लेकिन जाओ तो कहते हैं कि ठीक है इन्वेस्टिगेशन कर लो, लेकिन उससे पहले ना मुझे जो सिटी का सील है वो दे दो, वैसे भी मैं सिटी लॉर्ड हूँ और अभी ये सील ना मेरे पास होना सबसे अच्छा होगा।
जिस
तो वो जो एडमिनिस्ट्रेटर था ना वो सामने आते हुए कहता है कि जाओ मिंगलिंग बंदे पहले ना तुम्हारी ये सिटी के ऊपर हम लोग छोटू सा इन्वेस्टिगेशन करेंगे, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम मिला तो ये जो स्टैम्प है ना इसके बारे में तुम भूल ही जाओ।
और
नहीं नहीं जब वो बंदा कहता है कि उसे ना लिंचन सिटी का जो एडवाइजर है उसके साथ मिले तो जाओ कहते हैं अरे उसके बाद बाद में करेंगे, वैसे भी वो तो अभी सो रहे हैं, मेरे बीवी ना बहुत रात तक मेरे साथ बैठे बैठे चांद दिख रहे थे। तो अभी ना वो लड़की सामने आते हुए कहते हैं क्या तुम यहाँ पे मजाक मजाक कर रहे हो, और ये सुनने के बाद ना बाकी से एक दो दादाजी कहते हैं अरे इस बंदे को शायद पता नहीं रात में ना यहाँ पर चांद नहीं दिखा जाता, घर के अंदर तो कुछ अलग ही खेला होता है। जो सुनने के बाद ना वो लड़की तो शर्माने लगती है और शर्माते हुए कहते हैं ये जाओ ना सच में बहुत घटिया बंदा है। जहाँ पर तो जाओ सोच रहा था अरे दादाजी आप लोगों को बोलने का और कोई टाइम नहीं मिला, लेकिन तभी ना वो एडमिनिस्ट्रेटर कहता है कि हम लोग ना ये रेन सिटी को किसी लो लाइफ को तो दे नहीं सकते, वैसे भी ये हम लोग के एकेडमी के अंदर है और ये हम लोग के एकेडमी के अंदर ही रहेगा।
जिस
जिसपे तो जाओ गुस्सा होते हुए कहता है क्या तुम मेरे साथ यहाँ फाइट वाइट करना चाहते हो, अगर तुम फाइट करना चाहते हो तो मैं उसके लिए रेडी हूँ, वैसे भी तुम्हें ना जाओ मिलिंग का नाम बहुत ही सुना सुना लगेगा। तो एडवाइजर तो हंसते हुए कहता है क्या तुम्हारा नाम सुना सुना, ना ना बच्चे मैं तुम्हारे नाम को ना कभी भी नहीं सुना।
जो
सुनने के बाद अभी बेजरा जाओ तो गुस्से के साथ कहता है क्या तुमने मेरा नाम को कभी नहीं सुना, वैसे भी ना मैं अभी रेन सिटी का कारण ले रहा हूँ, तो एक काम करो तुम ना मेरे सिटी से बहुत दूर चले जाओ। जो सुनने के बाद बाकी सारे बंदे तो डर जाते हैं और कह रहे थे क्या सच में इस बंदे ने उससे यहाँ से निकलने के लिए कहा।
और
और यहीं पे ना जाओ को और दो तीन बार धमकाने के बाद जाओ तो उसके सामने आते हुए कहता है तुम्हें पता है बंदा मुझे क्यों सिटी से बाहर निकल दिया गया था।
जिस
जिसपे वो बंदा कहता है तुम्हारे पास पावर नहीं था इसीलिए शायद तुम्हें किंगडम से बाहर निकल दिया गया था, लेकिन जाओ तो हंसते हुए कहते हैं ना ना ऐसा कोई बात ही नहीं। जहाँ पे तो हम लोग का जाओ हंसते हुए उससे कहते हैं क्या उसने कभी प्रिंस जाओ या फिर प्रिंस यांग का नाम सुने? पहले वाले प्रिंस को तो उसने हाथ काटा था और दूसरे वाले प्रिंस को तो उसे भगवान के पास ही पहुंचा दिया, और अगर उससे भी भगवान के पास नहीं पहुंचना है ना तो जल्दी करके झटपट करके इस रेन सिटी के बहुत दूर चले जाए। और इसी के साथ ये वाले एपिसोड होता है खत्म। अगर आप लोगों को ये वाला एपिसोड अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं और एक नए प्यारे एपिसोड के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और हाँ सायोनारा।